So next part is properties of multiplication, जिसमें पहला प्रॉपर्टी आता है क्लोजर प्रॉपर्टी, जहाँ क्या होता है ना, हमेशा दो ठो होल नंबर अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर हमेशा होल नंबर ही आता है। एग्जांपल देख सकते हैं, eight into twelve is seventy two, eight भी होल नंबर है, ट्वेल्व भी होल नंबर है, सेवेंटी टू भी होल नंबर है। वैसे ही next property is commutative property, यानी इंटरचेंज, अगर पोजीशन चेंज करते हैं तो हमेशा रिजल्ट चेंज सेम रहेगा। Eight, twelve, eleven into eight is eighty eight, वैसे ही eight into eleven is always eighty eight. So ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को भी सेटिस्फाई करता है। वैसे ही नेक्स्ट इज एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, यानी कि अगर ग्रुपिंग करके पोजीशन चेंज करते हैं या फिर ग्रुपिंग चेंज करते हैं तब भी आंसर सेम होगा। जैसे कि eight into fifteen into two है तो यहाँ फिफ्टीन इंटू टू पहले मल्टीप्लाई करने के बाद एट मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर जो है हमेशा सेम आएगा, एट इंटू थर्टी यानी टू फोर्टी हो जाएगा। वैसे ही वन ट्वेंटी यानी एट इंटू फिफ्टीन करने के बाद भी अगर टू मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर हमेशा सेम आता है। नेक्स्ट इज मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, यानी product of any whole number by one is always same whole number, यानी जो भी नंबर को वन के साथ मल्टीप्लाई करिए हमेशा आंसर वही नंबर ही मिलेगा। वैसे ही मल्टीप्लिकेटिव प्रॉपर्टी ऑफ ज़ीरो, यानी if zero is multiplied to any number it is always zero, यानी अगर ज़ीरो को मल्टीप्लाई करते हो कोई भी नंबर के साथ तो हमेशा रिजल्ट ज़ीरो ही आएगा। वैसे ही डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ऑफ एडिशन, यानी अगर एडिशन ब्रैकेट के अंदर एडिशन रहेगा, बाहर पे मल्टीप्लाई सबके साथ होना रहेगा, तो आप लोग डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन रखने के बाद ये दो को ऐड करके भी मल्टीप्लाई कर सकते हो, या फिर ये टेन को एक बार फिफ्टीन के साथ मल्टीप्लाई और ये फिर टेन को एक बार एटीन के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हो। यानी अगर ऐसा रहेगा तो पहले इसके साथ मल्टीप्लाई करो फिर इसके साथ मल्टीप्लाई करो, जो कि आप लोग देख सकते हैं टेन इंटू फिफ्टीन है फिर टेन इंटू एटीन है। Ten into fifteen is one fifty plus ten into eighteen is one eighty, दोनों को ऐड करने से आंसर सेम आता है थ्री थर्टी। वैसे ही सब्सट्रैक्शन का केस में डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ओवर सब्सट्रैक्शन में भी वही होगा। So twenty into eighteen minus sixteen, आप लोग पहले इसको मल्टीप्लाई माइनस करने के बाद जो आंसर आएगा मल्टीप्लाई करोगे जो आंसर आएगा तो उसमें भी अगर एक बार एक एक करके करोगे तब भी आंसर सेम आएगा। यानी ट्वेंटी इंटू एटीन करने के बाद सब्सट्रैक्ट करना, ट्वेंटी माइनस सिक्सटीन करने से आंसर वही फोर्टी आएगा। So with this third exercise is been completed, try to solve it.